अगर ये फ़िल्म आती है खेसारी की तो खेसारी हो जाएंगे भोजपुरी के सबसे महंगे हीरो और तो और खेसारी की ये फ़िल्म हो जाएगी भोजपुरी की सबसे महंगी फ़िल्म। अभी तक भोजपुरी की सबसे महंगी फ़िल्म का खिताब पवन सिंह की फ़िल्म क्रैक फाइटर को है, लेकिन अगर खेसारी की ये फ़िल्म बनती है तो खेसारी की इस फ़िल्म को हम ये कहेंगे कि ये भोजपुरी की सबसे महंगी फ़िल्म होगी। वैसे आपको बता दें इस फ़िल्म के बारे में तो है मेरी जंग। जी हाँ, इस फ़िल्म में खेसारी लड़ेंगे शेर के साथ। वैसे ऐसी ही एक फ़िल्म बन रही है गबरू, जिसमें वीएफएक्स का काम चल रहा है और इस फ़िल्म में निरहुआ को दिखाया गया है शेर के साथ। और ठीक इसी तरह से खेसारी लाल यादव की भी इस फ़िल्म में दिखाया जाएगा खेसारी को एक शेर से लड़ते हुए, और इस फ़िल्म में भी शेर और जंगलों की समस्या को ही दिखाया गया है। वैसे आपको बता दें कि खेसारी लाल यादव इस फ़िल्म को लेकर बहुत ही एक्साइटेड हैं और खेसारी के फैंस भी, लेकिन ये फ़िल्म बनते बनते रुकी हुई है। अगर सारी बातों पर सबकी सहमति बन जाती है तो ये फ़िल्म ज़रूर बनेगी और अगर ये फ़िल्म बनती है तो सही में ये भोजपुरी की बहुत बड़ी फ़िल्म बनेगी। वैसे खेसारी इस फ़िल्म को लेकर बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थे और ख़ुद चाहते थे कि ये फ़िल्म ज़रूर बने, उनके फैंस कुछ अलग इंजॉय करेंगे। और इस फ़िल्म में वीएफएक्स के ऊपर भी बात की गई कि इस फ़िल्म में कितना पार्ट वीएफएक्स का शूट किया जाएगा, लेकिन सारी बातें तब धरी की धरी रह गई जब इस फ़िल्म के प्रोड्यूसर ने हाथ पीछे खींच लिए। लेकिन खेसारी लाल यादव फिर मन बना रहे हैं कि ये फ़िल्म लोगों के सामने आए और लोग इस फ़िल्म को इंजॉय करें। वैसे ये पहला मौका नहीं है जब खेसारी लाल यादव इस फ़िल्म के डायरेक्टर और प्रोड्यूसर दोनों से बात करते नज़र आएंगे। इससे पहले भी खेसारी लाल यादव कई बार ट्राई कर चुके हैं, क्योंकि ये एक बहुत ही अलग कॉन्सेप्ट की फ़िल्म होगी और इस कॉन्सेप्ट के साथ खेसारी पहली बार किसी शेर के साथ स्क्रीन शेयर करते नज़र आएंगे। खेसारी ने तो यहाँ तक प्लानिंग कर ली थी कि इसके लिए खेसारी अपनी दो फिल्म्स छोड़ने के लिए भी तैयार हो गए थे। खेसारी अपने बॉडी पर भी काम करना शुरू कर दिए थे और इसके लिए खेसारी ने अपनी सिक्स पैक ऐप वाली बॉडी बना भी ली थी। लेकिन हमने जैसे कहा कि खेसारी के इस फिल्म के प्रोड्यूसर ने हाथ पीछे खींच लिए, लेकिन जब खेसारी वापस से इस फिल्म की बात कर रहे हैं कि ये फिल्म फिर से बननी चाहिए, लोगों के सामने खेसारी का एक अलग ही किरदार आए तो हो सकता है जल्द ही खेसारी इस बात पर डायरेक्टर और प्रोड्यूसर को रेडी भी कर ले। तो इंतज़ार कीजिए उस दिन का जिस दिन खेसारी की फ़िल्म मेरी जंग पर डायरेक्टर और प्रोड्यूसर मान जाए और जल्द से जल्द इस फ़िल्म के लिए हामी भर के तैयारी करने लगे। वैसे खेसारी की तरफ से इस फ़िल्म के लिए पूरी तरह से तैयारी है। आप कितने एक्साइटेड हैं इस फ़िल्म के लिए हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, साथ ही हमें खबरी पे भी फॉलो कीजिए।